यदि कोई depression में है, मानसिक तनाव है, एंजाइटी है, तो आपको यह उपाय अवश्य करना चाहिए। आजकल देखा गया है बहुत छोटी-छोटी चीजों को लेकर पकड़कर बैठ जाना, या एकांत में रह के बात करना, या एकांत में जीवन गुजारना, या आप ग्रुप में जब बैठते हैं तो आपको इरिटेशन होने लगना। किसी भी व्यक्ति के जीवन में यदि यह होता है तो इसको मानसिक तनाव कहते हैं। यह जब बढ़ जाता है तो इसी को depression कहते हैं, और जब बढ़ जाता है तो एंजाइटी में बदल जाता है। जब हम इन चीजों की बात करते हैं तो आज की डेट में हमारे पास जितने भी केस ऐसे आ रहे हैं वो 14 वर्ष से लेकर 35 वर्ष के बीच के बहुत सारे केस ऐसे हैं जो depression के शिकार हैं, जिनको बहुत ज्यादा परेशानियां हैं। आज एक उपाय इस वीडियो में हम बता रहे हैं, यदि आप उस उपाय को सीधे तरीके से सही सही कर लेते हैं तो कहीं हद तक जिसको भी depression की शिकायत है या मानसिक तनाव है या उसको इरिटेशन चिड़चिड़ापन रहता है या उसका मन शांत नहीं रहता, तो निश्चित रूप से आपको इस उपाय से लाभ मिलेगा। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें। राधे राधे मित्रों, स्वागत है ASTRO ASRAM पर। आज की डेट में हम बात करें तो मानसिक तनाव एक अपने जीवन का हिस्सा बन गया है। हमारे पूरे दिन में अगर हम देखें तो कोई एक समय ऐसा जरूर आता है जिसमें हम बड़े खिन्न रहते हैं और बड़ा मन उदास हो जाता है। ऐसा किसी के साथ एक वीक में भी होता है, किसी किसी के साथ दिन में एक बार होता है, किसी किसी के साथ महीने में एक दो बार हो जाता है। ऐसा होना आपके जीवन में ये ना बढ़े, इसके लिए जो उपाय बताया जा रहा है वो करें। और दूसरी चीज आपको ये ध्यान रखना चाहिए कि जब भी आपके जीवन में मानसिक तनाव बढ़ने लगता है तो आपको बहुत सतर्कता से इसके उपाय करने चाहिए, क्योंकि यही आगे जाके depression में बदल जाता है। आपको दवा ना लेनी पड़े, आपको किसी डॉक्टर का सहारा ना लेना पड़े, आप कोई गलत डिसीजन ना लें, आपका जो अंदर का अज्ञात भय है आपको कुछ गलत करने पर ना उतारू हो जाए या आपके जीवन की जो नेगेटिविटी है आपके जीवन में कुछ गलत करे, उससे पहले आपको यह उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आपका मन भी शांत रहेगा। आपको depression, एंजाइटी और जिसको आप मानसिक तनाव कहते हैं उससे आपको राहत मिलने लगेगी और मन खुश रहने लगेगा। क्या करना है आपको बड़े ध्यान से समझना है। आपको बुधवार के दिन गाय का घी लेना है। अगर देसी गाय का घी मिले तो बहुत अच्छा है, ना मिले तो गाय का घी हमको प्रयोग करना है। आप गाय का घी अपनी इच्छा के अनुसार 100 ग्राम, 150 ग्राम, 200 ग्राम ले लीजिए और अपने आसपास किसी भी शिव मंदिर में आप चले जाइए और शिव मंदिर में जाकर यह उपाय ध्यान रहे बुधवार के दिन ही होना है और शिवलिंग पर उस घी से आपको लेप करना है और वहीं बैठकर आपको 108 बार कम से कम नमः शिवाय, नमः शिवाय, नमः शिवाय का जाप करना है। अगला बुधवार आए फिर यही उपाय रिपीट करना है, अगला बुधवार आए फिर यही उपाय रिपीट करना है। 5 बुधवार करने के बाद ही आपको लाभ होते हुए दिखेंगे और जीवन में ये आगे लगातार किया जा सकता है, लेकिन 5 बुधवार कम से कम करने के बाद ही आपको इसके लाभ होते हुए दिखेंगे।
जब भी इस उपाय को आप करें, बुधवार के दिन करें, वहीं बैठकर जाप करें और जब भी आप घी से लेप करते हैं उसके बाद शुद्ध जल से शिवलिंग को अवश्य साफ करें और उन पर एक लोटा जल से अभिषेक अवश्य करें। और मनोकामना के साथ किया गया यह उपाय आपके जीवन में मानसिक तनाव, चिंता और मन का अशांत रहना दूर करता है। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में राधे राधे लिखें। आप हमें लाइक करें, फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। राधे राधे।